अब नाश्ता बनाना हुआ बहुत आसान। आप घर में ब्रेड और बेसन से इतना बढ़िया नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं, जो कि आपको शायद ही किसी ने ये recipe बनाकर खिलाया होगा। आप झटपट मिनटों में इस recipe को बनाकर तैयार कर सकते हैं और दरअसल बात यह है कि ब्रेड और बेसन से झटपट मिनटों में ये recipe बनकर तैयार हो जाता है और ये recipe जब आप बनाओगे तो आपके घर वाले बोलेंगे कि वाह, क्या recipe बना दी। तो इसको बनाने का प्रक्रिया क्या है, सबसे पहले आपको तीन चम्मच बेसन ले लेना है बस, और उसके बाद इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए। थोड़ा तीखापन बढ़ाने के लिए इसके अंदर हल्दी पाउडर और साथ में मिर्च पाउडर डाल देना, जिससे फ्लेवर बहुत ही यमी निकल कर आता है। और उसके बाद इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालकर इसको अच्छी तरीके से मिला लेना है। कुछ इस तरीके से मिलाकर तैयार कर सकते हैं और ये देखिए कुछ इस तरीके से गाढ़ा कर सकते हैं और इसको इतना मिला लेना है ताकि इसके अंदर मोटा कन ना बचे। अब देखिए कितना बढ़िया तरीके से मिलकर तैयार हो चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, दो उबले हुए आलू ले लेना है। आलू आपके घर पे होता है किचन में, तो दो उबले हुए आलू ले लीजिए और उसको अच्छी तरीके से मैश कर लीजिए। और उसके बाद इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक, कुछ प्याज डाल देना है, करीबन आधे प्याज ले लीजिए उसको छोटे-छोटे पीसेस में, और दो या फिर एक हरी मिर्च ले लीजिए और उसको कुछ इस तरीके से कटिंग करके डाल दीजिए। साथ में आपको कुछ पत्ता गोभी ले लेना है, अगर पड़ा हो तो ठीक है, नहीं पड़ा हो तो कोई ज़रूरत नहीं है पत्ता गोभी डालने का। उसके बाद इसके अंदर गरम तेल डालना है, आप गरम सरसों का तेल ले लीजिए और उसके बाद आलू का भरता बनाकर तैयार कर लीजिए। देखिए झटपट मिनटों में इस recipe को बनाना चाहते हैं तो इस तरीके से आपको कुछ प्रक्रिया करना पड़ेगा और ब्रेड के ऊपर इस तरीके से आलू को अप्लाई कर दीजिए। अभी देखना दोस्तों इतना बढ़िया recipe बनकर तैयार होने वाला है, जो कि मार्केट से आप लेकर आओगे इसको तो करीबन आपके 100 से 200 रुपये लगने वाले हैं अगर पूरे परिवार को खिलाना चाहते हो तो। और झटपट मिनटों में आप इसे घर पर तैयार कर सकते हैं, मुश्किल से मुश्किल कम से कम पैसे में। और देखिए कुछ इस तरीके से हमने अप्लाई कर दिया। उसके बाद इसके ऊपर हम बेसन अप्लाई कर देंगे इस तरीके से। हम बेसन इसके अंदर भी डुबो सकते थे, लेकिन उसमें बेसन ज़्यादा चला जाता दोस्तों, इसीलिए हम इसको क्रंची बनाने के लिए बेसन को इस तरीके से ऊपर से अप्लाई कर रहे हैं। और ब्रेड के ऊपर हमने बेसन को अप्लाई कर दिया और चम्मच की मदद से इस तरीके से हम मिला लेंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, एक कढ़ाई लेना है, कढ़ाई के अंदर तेल गरम करना है और उसके बाद इन सारे ब्रेड को आपको एक बाई एक इसको इस तरीके से फ्राई कर लेना है। अब जब इसे फ्राई करोगे दोस्तों तो बहुत ही ज़्यादा क्रंची रूप में तैयार हो जाएगा। देखिए हमने फ्राई करके निकाल लिया है। उसके बाद कुछ वेजिटेबल ले लेना है, जैसे पत्ता गोभी ले लीजिए, आप टमाटर ले सकते हैं, साथ में आपको गाजर ले लेना है और आप प्याज ले लीजिए। प्याज तो आप खा ही सकते हैं क्योंकि नवरात्रा ख़त्म हो चुका है। उसके बाद जो ब्रेड है दोस्तों इस तरीके से हमने कर लिया है और ब्रेड को हमने बीच में से कटिंग कर लिया। इसके बाद हमने इसके अंदर पत्ता गोभी डाल दिया। साथ में हम क्या करेंगे, इसके अंदर कुछ प्याज डाल देंगे जो हमने प्याज कटिंग करके डाला था। उसके बाद देखिए कुछ इस तरीके से हमने सजावट के अनुसार डाला। उसके बाद हम इसके ऊपर गाजर डाल देंगे। अब देखिए कितना हेल्दी तैयार हुआ है दोस्तों। इसमें जो पत्ता गोभी है वो भी हेल्दी है, साथ में हमने गाजर डाला इसके अंदर। आप प्याज भी खाते होगे तो वो भी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। और कुछ इस तरीके से आप बंद कर दीजिए। आप चाहें तो इसको बीच में से कटिंग भी कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। देखिए इस तरीके से रेक्टेंगल शेप में आप कटिंग कर सकते हैं इसको, लेकिन आप चाहें तो कुछ इस तरीके से भी खा सकते हैं। देखिए झटपट मिनटों में आप इस रेसिपी को तैयार कर सकते हैं घर पे। तो दोस्तों आपको ये बंद गोभी और ब्रेड की रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना। अपना कीमती समय देने के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों।